अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video. This video is about the Central Park. इस ब्लॉक के हवाले से मैंने एक रिसेंट वीडियो बनाई थी। अक्सर लोग वीडियोस के नीचे कमेंट करते हैं कि साइट पे, स्मार्ट सिटी की साइट पे जो ओवरऑल लैंडस्केप है वो काफ़ी ज़्यादा ड्राई है, रफ़ है, तो सोसाइटी ने उसकी ब्यूटिफिकेशन पे कोई काम नहीं किया। तो मे बी मैनेजमेंट में से किसी ने आप लोगों के कमेंट्स पढ़ ली हों। बाय the way, अब साइट पे अगर आप विज़िट करें तो साइट पे जाके देखें तो काफ़ी ज़्यादा आपको ग्रीनरी और प्लांटेशन और हॉर्टिकल्चर पे काम होता हुआ नज़र आएगा। Yesterday when I was on site I saw nine trucks unloading plants and other related stuff regarding horticulture on the site. और इस साइट पे इस वक्त तकरीबन जो ब्यूटिफिकेशन के लिहाज से ब्लॉक्स प्लस जो सेंट्रल पार्क है, ये वीडियो बेसिकली सेंट्रल पार्क के हवाले से है, बट मैं इसमें आपको जो ब्लॉक नियरेस्ट जो एडजेसेंट ब्लॉक हैं, जैसे ब्लॉक ए है, जैसे ब्लॉक बी है, जैसे ब्लॉक सी है, ब्लॉक डी है, इन ब्लॉक्स में जो ट्रक्स ने जितनी प्लांट्स वगैरह अनलोड किए हैं उनको उनके बाद प्लांटेशन का काम जो शुरू हुआ है उस हवाले से बताऊंगा। इस वक्त जो कल जो मैंने साइट पे जो मैं वीडियो बना रहा था तो नाइन ट्रक्स थे जिनसे सामान अनलोड हो रहा था। मे बी मेरे जाने के बाद या उससे पहले भी कुछ सामान अनलोड हुआ हो, but when I was present that site at that time nine trucks for unloading horticulture stuff. तो इस वक्त साइट पर अगर हम ओवरऑल देखें development के लिहाज से तो इन ब्लॉक्स जिनकी development कंप्लीट है उनमें जो फाइनल फेज़ होता है, यानी कि सारी development development के बेसिकली पांच स्टेप्स होते हैं। सबसे पहला स्टेप आता है कि उस ब्लॉक की जो अर्थ वर्क होता है जिसे हम कटिंग और फिलिंग कहते हैं। सेकंड स्टेप जो होता है उसकी वो होता है कि उसमें अंडरग्राउंड जो आपकी सीवरेज और जो ऑप्टिकल फाइबर, इलेक्ट्रिफिकेशन और जो अंडरग्राउंड गैस पाइपलाइन होती है एक्सेट्रा। गैस का तो भी सिस्टम यहाँ पे नहीं है, बट जितनी अंडरग्राउंड काम है वो कंप्लीट होना। थर्ड पे होता है कि उसकी ओवरऑल ब्यूटिफिकेशन में काम होना, जो उसकी स्ट्रीट लाइट्स का बन स्ट्रीट लाइट्स का लगना, स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान। फोर्थ उनका सारा वो आप कह लें कि जितना उनके फुटपाथ्स वगैरह बनते हैं। एंड फिफ्थ ओवरऑल जो ब्लॉक का लेआउट प्लान होता है उनको फाइनल हॉर्टिकल्चर यानी अच्छे तरीके से प्लांटेशन के थ्रू उसको रेनोवेट करना। तो इस वक्त ब्लॉक्स के अंदर जो फिफ्थ स्टेप्स है उन पर काम हो रहे हैं। जो पहले चार स्टेप्स हैं उनके बाद पोजेशन ऑफर कर दिया जाता है, क्योंकि बेसिक अम्यूनिटीज़ रिक्वायर्ड होती हैं कंस्ट्रक्शन के लिए या लिविंग के लिए, वो होती हैं कि ओवरऑल ब्लॉक के अंदर तमाम चीज़ें कंप्लीट हों। तो उसके बाद जो फाइनल स्टेप आता है वो आता है उसकी ब्यूटिफिकेशन का। इस वक्त ब्लॉक्स के अलावा जो सेंट्रल पार्क है इनके बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे, जिसके हवाले से मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी, उस सेंट्रल पार्क के अंदर जो प्लांटेशन हुई है उसके हवाले से वो गाइड करूँगा। तो before going into the detail सबसे पहले आपको मैप एक्सप्लेन करता हूँ। ये वाला जो पार्ट है एग्जैक्ट डेढ़ महीना पहले यहाँ पे कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता था। इस पार्क की जगह सब कुछ खाली था और विद इन मंथ और सो अभी ब्लॉक पर अगर देखें, इस इस साइड पे देखें तो आपको एक रिलेटिवली काफ़ी ज़्यादा development हुई हुई ज़मीन पे नज़र आती है। इस वक्त हम स्क्रीन पे उसी सेंट्रल पार्क के गूगल सैटेलाइट इमेजेस देख सकते हैं। ये सेंट्रल पार्क जो मेन एक्सेस रोड है जिससे आप कनेक्टिविटी लेके मेन स्मार्ट सिटी के अंदर एंटर होते हैं, और एंटर होने के बाद मेन ब्लॉक सी के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे, ब्लॉक बी और ब्लॉक सी के ऑपोजिट साइड पे इस एरिया में ये पार्क बन रहा है। प्रीवियसली अगर देखें इसी साइड की इमेजेस तो प्रीवियसली यहाँ पे development जो थी वो इस जगह पे तो बिल्कुल development ज़ीरो थी, क्योंकि इस पार्क को बिल्कुल डेवलप नहीं किया गया था।
अभी अगर साइट पे अगर देखें, साइट पे जिन लोगों के प्लॉट्स हैं और वो विज़िट करते हैं साइट पे, तो यहाँ पे उनको बहुत ज़्यादा मैसिव चेंजेस नज़र आएंगे। तो जिन लोगों के प्लॉट हैं वो यहाँ पे डेफिनेटली जिनके पोजेशनेबल हो गए हैं ओवरसीज़ वन में, तो जब वो प्लॉट यहाँ पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करेंगे तो उनको जितनी अम्यूनिटीज़ हैं, जैसे इसी एक फ्रेम में आपको ये मस्जिद और यहाँ पे देखें स्कूल, स्कूल की मैं इंशाअल्लाह आने वाले में एक डिटेल वीडियो बना दूंगा क्योंकि ये बिल्कुल कंप्लीट हो गया है। और उसके अलावा यहाँ पे कमर्शियल बिल्डिंग बन रही है और इस तरह ये सेंट्रल पार्क जो है ये काफ़ी ज़्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि एक जो लिविंग के लिए कम्युनिटी को चीज़ें रिक्वायरमेंट होती हैं उन चीज़ों को फुलफ़िल करने के लिए एक सेंट्रल पार्क का होना ज़रूरी है। तो every individual who bought a plot in Capital Smart City he should be hopeful, because there is a famous saying about hope कि hope is a good thing, maybe the best of things and no good thing ever dies. तो जिन लोगों के प्लॉट्स हैं और जिन लोगों के डेवलप नहीं हुए plots, they should be hopeful कि होपफुली आने वाले फ्यूचर में जल्दी उनके प्लॉट्स भी डेवलप हो जाएंगे। Again back to real time footage, इस वक्त अपनी स्क्रीन पे वही जो सेंट्रल पार्क है उसकी आज की डेट का स्टेटस देखें, या इनफैक्ट अगर आप आज की डेट में साइट विजिट करते हैं तो ये चीज़ें फैक्चुअली आपको ऑन ग्राउंड नज़र आएंगी। अब बहुत सारे लोग ये बात करते हैं कि overseas two, executive two and harmony park block वहाँ की डेवलपमेंट नहीं हो रही और वो एरिया अभी तक एक्वायर्ड नहीं है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब जब स्मार्ट सिटी ने उसका मैप लॉन्च नहीं किया, बैलेटिंग नहीं की, उसका कोई एग्जैक्ट लोकेशन नहीं पता कि कहाँ पे बनेंगे, तो आप लोगों को कैसे पता कि डेवलप नहीं हो रहा। मैंने एक रिसेंटली 45 मिनट की वीडियो पोस्ट की थी जो एक्सपेक्टेड जगह हो सकती है ओवरसीज़ टू एंड एग्जीक्यूटिव टू की, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़े पार्ट पे जितना ओवरसीज़ वन का एरिया है इससे एटलीस्ट दुगने एरिया में डेवलपमेंट जो है लेवलिंग है ग्राउंड की वो हो चुकी है। अब जिन इंडिविजुअल ने 2019 के एंड पे प्लॉट स्टार्ट हुए थे overseas two and executive two के, तब प्लॉट अगर बाय किए थे जब स्टार्ट बुकिंग हुई थी, तो उनके पेमेंट प्लान का तकरीबन हाफ टाइम गुजर गया है और हाफ टाइम अभी रहता है। और जहाँ तक हार्मनी पार्क ब्लॉक की बात है तो हार्मनी पार्क ब्लॉक को 2020 के मिड में लॉन्च किया गया था ड्यूरिंग कोरोना पीरियड। तो अगर लास्ट ईयर के हम स्टेटस देखें, all over the world pandemic की वजह से दुनिया, दुनिया स्टैंड स्टिल पे थी। मुझे याद पड़ता है कि मैं साइट पर जब विजिट करता था, यहाँ साइट पे मशीन्स होती थी, लोग होते, लोग नहीं होते थे और डेवलपमेंट बिल्कुल स्टैटिक पे थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ भी जिस साइट पे विज़िट करते हैं स्मार्ट सिटी में, एक्चुअली जिस भी साइट पे आप जाएं इंडिविजुअली आप विज़िट करके इटसेल्फ देखें तो आपको साइट पे हर जगह पे काम होता है और डेवलपमेंट होती हुई नज़र आती है। तो पेंडेमिक की वजह से लेट से डेवलपमेंट में तीन चार माह, पाँच माह, छः माह या साल का गैप आया, तो उसका रीज़न ये, उसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि यहाँ पर डेवलपमेंट होगी नहीं, ऐसा कुछ होगा। जितने प्लॉट्स अभी तक बेचे गए हैं, मैनेजमेंट की तरफ से ये बात है कि क्लियर, अक्सर वो बात करते हैं कि जितने प्लॉट्स यहाँ पे सेल किए गए हैं उनका possession before time hand over किया जाएगा, जिसकी सबसे बड़ी एग्जांपल ओवरसीज़ वन के प्लॉट्स हैं। जहाँ तक बात है एग्जीक्यूटिव वन के प्लॉट्स की, तो एग्जीक्यूटिव वन में प्लॉट्स की डेवलपमेंट अभी स्लो पेस में जारी है, but in the end development वहाँ पे हो रही है। होपफुली जब तक development overseas one executive one की पेमेंट प्लान पूरा होगा तब तक वहाँ पे डेवलपमेंट मुकम्मल हो जाएगी। अगर हम बीच में छः महीने, आठ महीने या ये साल का पीरियड निकालें जो कोरोना पीरियड के दौरान डेवलपमेंट बिल्कुल स्टैंड स्टिल पे आई थी, तो फिर भी उसके बावजूद डेवलपमेंट अभी आपके सामने जो चीज़ें, अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखी है जो मैंने तकरीबन थ्री वीक्स पहले पोस्ट की थी, आज की वीडियो कंपेयर कर लें तो आपको एक क्लियर ज़मीन आसमान का डिफरेंस नज़र आएगा। और इसी वीडियो के स्टार्ट में मैंने कुछ जो ट्रक से अनलोडिंग हो रही थी प्लांट्स की और हॉर्टिकल्चर की चीज़ों की, तो ये साइट पे इस वक्त आज की स्टेट का स्टेटस है कि पूरी साइट पे जो जो पार्ट्स डेवलप हो गए हैं उनकी बिल्कुल फिनिशिंग की जा रही है, ताकि जिन इंडिविजुअल्स ने प्लॉट स्मार्ट सिटी में बाय किए हुए हैं, जब वो अपनी लिविंग के लिए यहाँ पे आएँ तो उनको ज़िंदगी की तमाम अम्यूनिटीज़ फुट स्टेप्स यानी कि करीबी वॉकिंग डिस्टेंस पे मिलें। यानी कि जैसे स्कूल की अगर बात करें तो स्मार्ट सिटी पे भी एक भी इंडिविजुअल नहीं रहता, एक भी बच्चा नहीं पढ़ता, फिर भी तकरीबन सिक्स कनाल का ग्राउंड प्लस फाइव का स्कूल रेडी हो चुका है। अगर हम बात करें मस्जिद की जो फुली ऑपरेशनल है, वहाँ पे भी एक भी इंडिविजुअल इटसेल्फ जो रेजिडेंट है वो नमाज़ पढ़ने के लिए तो नहीं जा सकता क्योंकि रेजिडेंट ही नहीं है, तो वहाँ पे फिर भी मस्जिद ऑपरेशनल है। जहाँ तक बात है कमर्शियल एक्टिविटी की, जो छोटे सेक्टर के प्लॉट हैं, चार मरला और इस तरह के प्लॉट्स जो हैं वो ऑलरेडी ओवरसीज़ बन के डेवलप्ड हैं। और जो बड़े प्लॉट्स हैं जिसमें आपको बैकग्राउंड में आप दस कनाल का प्लॉट नज़र आ रहा होगा, ये प्लॉट्स भी इस वक्त कंस्ट्रक्शन का स्टेटस की बात करें तो basement, lower ground, ground, first, इस वक्त ये चार फ्लोर हैं जिनका काम हो गया है और अभी आगे मज़ीद काम जारी है। By the end of twenty twenty one hopefully यहाँ पे development जो है फाइनल फेज़ में आ जाएगी और जो तमाम चीज़ें हैं वो मुकम्मल हो जाएंगी। क्योंकि स्मार्ट सिटी जो है ये दो चार हज़ार कनाल का प्रोजेक्ट नहीं, ये बहुत मैसिव स्केल का प्रोजेक्ट है। जब इस तरह के प्रोजेक्ट्स लॉन्च होते हैं और जब वो डेवलप होते हैं तो with the passage of time वो प्रोजेक्ट ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करते हैं। फॉर the time being अभी प्लॉट्स यहाँ पे इंस्टॉलमेंट में है, रीसेल में कुछ जगह पे प्लॉट्स की रेशो बहुत अच्छी है और कुछ जगह पे रेशो एज सच उतनी अच्छी नहीं है जितनी होनी चाहिए। लेकिन जब यहाँ पे development होगी, फॉर एग्जांपल अभी जैसे ओवरसीज़ वन जो ब्लॉक्स डेवलप हैं वहाँ पे आप किसी भी इंडिविजुअल से, किसी भी सेल्स पार्टनर से कॉल करके पूछें कि रीसेल में प्लॉट एक्वायर्ड चाहिए, जो डेवलप प्लॉट है रीसेल में चाहिए, तो आपको एक बड़ा नंबर प्रॉफिट की फॉर्म में देना पड़ता है, हाफ अ मिलियन से लेके up to a million plus. और कमर्शियल प्लॉट्स की बात करें तो अप टू फाइव मिलियन यहाँ पे कमर्शियल पे प्रॉफिट्स हैं। तो जो ये चीज़ें हुई हैं ये with the passage of time हुई हैं। तो जिन इंडिविजुअल्स ने प्लॉट बाय किए हुए हैं तो उन लोगों के लिए एक बात है कि मतलब एक जो चीज़ कॉमन चीज़ है वो होती है कि यहाँ पे एक with the passage of time आपको सारी चीज़ें मुकम्मल हो जानी है और with the passage of time ये चीज़ें ऑपरेशनल हो जाएंगी, क्योंकि इससे पहले पास्ट में इस ग्रुप ने जो प्रोजेक्ट्स डिलीवर किए हैं उनमें कोई भी प्रोजेक्ट ऐसा नहीं जिसे बीच में छोड़ा हो जो इटसेल्फ ओन करते हों। इटसेल्फ ओन करने से मुराद है जैसे royal orchard Multan, royal orchard Sahiwal, royal orchard Sargodha, इसके अलावा capital smart city और अब जो प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है लाहौर स्मार्ट सिटी। इन पांचों प्रोजेक्ट्स में अगर देखें तो जब सबसे पहले जो सबसे बड़ा प्रूफ होता है किसी भी डेवलपर के स्टेटस का वो होता है कि उसने कितना जल्दी उसका एनओसी एक्वायर किया। लाहौर स्मार्ट सिटी का NOC with fifty five days of record time, Pakistan की हिस्ट्री में इससे जल्दी एनओसी किसी प्रोजेक्ट को नहीं मिला। और स्मार्ट सिटी का एनओसी जो है वो अर्ली ट्वेंटी नाइनटीन में उसका एनओसी क्लियर हो गया था। तो ये सब चीज़ें जो हैं स्मार्ट सिटी के हवाले से इसको एक अच्छा इन्वेस्टमेंट के लिहाज से और end user point of view से दोनों लिहाज से अच्छा प्रोजेक्ट बनाती हैं। So this was it from today. अगर आपको स्मार्ट सिटी बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर दर्ज है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं plus nine two three four five double nine double nine double eight one. इसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। In the end I would like to conclude with the closing note of hope कि hope is a good thing, maybe the best of things, and no good thing ever dies. Thank you.